तो स्टूडेंट्स ये हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, देखिए कैसे करना है इसको। देखिए लेफ्ट हैंड साइड ये रही और राइट हैंड साइड ये रही। करना क्या है इसमें कि हमको x की वैल्यू निकाल कर देनी है पहले और फिर लेफ्ट हैंड साइड में पुट करनी है और वही राइट हैंड साइड में पुट करनी है। दोनों अगर left hand side right hand side के इक्वल आ गए, इसका मतलब हमारा आंसर करेक्ट है। तो करते हैं इसको सॉल्व। देखिए एक टर्म पूरी की पूरी ये है और एक ये है, इसे हम सॉल्व भी नहीं कर सकते ब्रैकेट को क्योंकि लाइक टर्म्स नहीं है, ये वेरिएबल है इसमें नहीं है, तो ये सॉल्व भी नहीं हो सकती। तो हमारे पास एक ही ऑप्शन बचता है कि हम इस सिक्स के अंदर मल्टीप्लाई कर दें ब्रैकेट में, इसी तरीके से माइनस फाइव की इस ब्रैकेट में, इसी तरीके से इसमें, इसी तरीके से इसमें, और सॉल्व करते हैं। चलिए सिक्स थ्री जा एटीन एक्स, सिक्स की टू से कराओगे तो प्लस का ट्वेल्व आएगा, माइनस फाइव की सिक्स एक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस का थर्टी एक्स, माइनस फाइव की माइनस वन से कराओगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और फाइव इक्वल थ्री की एक्स से कराओगे तो थ्री एक्स, थ्री की माइनस एट से कराओगे तो माइनस का ट्वेंटी फोर, माइनस फाइव की सेवन एक्स से कराओगे तो माइनस का thirty five x, minus five की माइनस सिक्स से कराओगे तो माइनस माइनस प्लस और फाइव सिक्स जा थर्टी और प्लस का नाइन एक्स। अब आपको क्या करना है कि वेरिएबल वाली टर्म सॉल्व कर लेनी है। देखिए प्लस माइनस माइनस होता है, थर्टी में से एटीन माइनस करना है, कितना बचेगा ट्वेल्व, और सिंबल उसका आएगा जो बड़ा है, एटीन बड़ा है थर्टी, थर्टी बड़ा है, थर्टी के आगे सिंबल माइनस का, तो आप माइनस लगा दें, plus twelve plus five plus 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 twelve plus five seventeen equal three x plus का ये रहा और नाइन एक्स प्लस का ये रहा, तो कितना हो गया नाइन और थ्री ट्वेल्व एक्स, और माइनस का थर्टी फाइव ऐसे ही है, और कॉन्स देखिए कांस्टेंट टर्म ट्वेंटी फोर माइनस की है और ये प्लस की है, तो प्लस माइनस प्लस माइनस होता है माइनस, तो थर्टी में से ट्वेंटी फोर माइनस करोगे तो बचेगा सिक्स। सिंबल उसका आएगा जो बड़ा है, थर्टी बड़ा है ट्वेंटी फोर, तो थर्टी बड़ा है, इसके आगे सिंबल प्लस का है तो आप प्लस लगा दें। और सॉल्व करें इसको, माइनस का ट्वेल्व एक्स प्लस का seventeen equal plus minus minus, thirty five में से ट्वेल्व माइनस करना है, फाइव में से टू गया तो थ्री बचा, और थ्री में से वन गया तो टू बचा, और एक्स ट्वेल्व बड़ा है या थर्टी फाइव, तो थर्टी फाइव बड़ा है, उसके आगे सिंबल माइनस का है तो आप माइनस लगा दें, प्लस का सिक्स। अब आप क्या करें, वेरिएबल को एक साइड ले चलें, लेफ्ट हैंड साइड की तरफ लेकर चल रहे हैं, माइनस का ट्वेल्व एक्स माइनस का ट्वेंटी थ्री ट्रांसपोज होगा इस तरफ तो प्लस का ट्वेंटी थ्री हो जाएगा, इक्वल्स टू सिक्स ऐसे ही है, प्लस का सेवनटीन इस तरफ ट्रांसपोज करोगे तो माइनस का सेवनटीन, माइनस करें, प्लस माइनस माइनस, थ्री में से टू गया वन बचा, टू में से वन गया वन बचा, एक्स सिंबल उसका जो बड़ा है, बड़ा कौन है ट्वेंटी थ्री, उसके आगे प्लस का है तो हमें लगाने की ज़रूरत नहीं है, प्लस माइनस माइनस, तो सेवनटीन में से सिक्स गए, इलेवन बचता है, लेकिन बड़ा सेवनटीन है, सिक्स से इसके आगे सिंबल माइनस का है तो आप माइनस लगाएंगे, तो एक्स की वैल्यू चाहिए माइनस का इलेवन एज यूजुअल, ये मल्टीप्लाई में है, उधर जाएगा तो डिवाइड में, इलेवन वन ज़ा इलेवन, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई है, एक्स की वैल्यू आ गई है माइनस वन। अब इसको हमको क्या करना है, वेरीफाई करना है, तो हम टेकिंग लेफ्ट हैंड साइड लेकर चलेंगे, तो लेफ्ट हैंड साइड लेकर चलना है आपको, तो जहाँ जहाँ आपको एक्स दिखाई दे रहा है लेफ्ट हैंड साइड में, वहाँ आपको क्या पुट करना है, minus one plus two bracket close minus five bracket six, और फिर सिक्स के बाद क्या है, एक्स, एक्स की जगह क्या पुट करना है, माइनस वन, माइनस का वन ब्रैकेट क्लोज। हमने कुछ नहीं करा, बस यहाँ पर और यहाँ पर एक्स की वैल्यू पुट कर दी है जो हम सॉल्व करके लाए हैं, ठीक है। अब बॉडमास के अकॉर्डिंग पहले ब्रैकेट सॉल्व होगा, करते हैं इसको, सिक्स ब्रैकेट थ्री वन ज़ा थ्री, और ये माइनस का है तो माइनस का थ्री आएगा, प्लस का two bracket close minus five, six one ज़ा सिक्स, माइनस का सिक्स और माइनस का वन। और सॉल्व करें इसको, तो प्लस माइनस माइनस थ्री में से टू गया, क्या बचा वन, बड़ा कौन है थ्री, इसके आगे सिंबल माइनस का तो माइनस का, ब्रैकेट क्लोज, माइनस का five as it is, minus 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 होता है प्लस, तो six plus one seven, symbol उसका जो बड़ा हो तो सिक्स बड़ा है तो इसके आगे माइनस का। और सॉल्व करें इसको, तो सिक्स की मल्टीप्लाई माइनस वन से करोगे तो माइनस का सिक्स, और माइनस फाइव की माइनस सेवन से करोगे तो प्लस का थर्टी फाइव, प्लस माइनस माइनस, तो थर्टी फाइव में से सिक्स गए कितना बचा ट्वेंटी नाइन, सिंबल उसका आएगा जो बड़ा है, बड़ा कौन है इसमें से थर्टी फाइव, वो प्लस का है तो हमारा ट्वेंटी नाइन आंसर जो आया है वो हमारी लेफ्ट हैंड साइड आई है। इसी तरीके से आपको राइट हैंड साइड भी वेरीफाई करनी है। राइट हैंड साइड क्या है, वो है थ्री ब्रैकेट एक्स, एक्स की जगह क्या पुट करना है, माइनस वन, तो मैं ब्रैकेट में ले लेता हूँ, minus eight bracket close minus five bracket seven, x की जगह minus one minus six bracket close plus nine और ब्रैकेट में कितना, माइनस का वन। इसको हमको क्या करना है, सॉल्व करना है। तो देखिए कैसे होगा। सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व होगा, तो थ्री ब्रैकेट माइनस वन और माइनस एट, तो माइनस माइनस प्लस, तो आंसर आएगा माइनस का नाइन, माइनस फाइव, फिर ब्रैकेट सॉल्व करो तो सेवन की मल्टीप्लाई माइनस वन से करोगे तो क्या आएगा, माइनस का सेवन और माइनस का सिक्स, और प्लस माइनस, देखिए प्लस का नाइन मल्टीप्लाई माइनस का वन, तो माइनस का नाइन आएगा, क्योंकि आप नाइन की मल्टीप्लाई माइनस वन से कर रहे हैं ना, तो नाइन वन ज़ा नाइन और सिंबल किसका, माइनस का। जब भी ऑड माइनस होते हैं तो निगेटिव ही आता है सिंबल। और सॉल्व करें, नाइन थ्री जा twenty seven minus five, bracket solve होगा तो सेवन और सिक्स थर्टीन, वो भी माइनस का, माइनस का नाइन। और सॉल्व करें, माइनस का ट्वेंटी सेवन ये है, माइनस माइनस प्लस मल्टीप्लाई में है ना, हमें क्या करना है, माइनस फाइव की मल्टीप्लाई माइनस थर्टीन से करानी है, तो थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव और माइनस का नाइन प्लस ये एक तो ये माइनस का है और एक ये माइनस का है, तो ये क्या हो जाएंगे, ऐड। तो ट्वेंटी सेवन में नाइन ऐड करना है तो कितना आया, माइनस का thirty, uh, seven, thirty six. Twenty seven में नाइन ऐड करोगे थर्टी सिक्स आएगा, तो माइनस माइनस प्लस हो गया है, प्लस करके थर्टी सिक्स लिखा है, सिंबल उसका जो बड़ा है और प्लस का सिक्सटी फाइव। तो अब हमको क्या करना है, प्लस माइनस माइनस फिफ्टीन में से सिक्स के कितना बचा, नाइन, और फाइव में से थ्री गया तो टू बचा, तो ये ट्वेंटी नाइन आया। राइट हैंड साइड सॉल्व हमारी करके, सॉल्व करके कितनी आई है, ट्वेंटी नाइन, और लेफ्ट हैंड साइड हमारी सॉल्व करके कितनी आई है, वो भी हमारी ट्वेंटी नाइन आई है। तो हमने देखा कि लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है किसके, राइट हैंड साइड के। That means our answer is verified.